नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में। आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे history के महत्वपूर्ण ऑथर्स के बारे में और उनके द्वारा लिखी गई किताबों के बारे में। ये किताबें अत्यंत महत्वपूर्ण हैं जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट हैं, चाहे वो UPSC हो या यूपीपीसीएस या SSC हो या फिर यूपी में PET का एग्ज़ाम हो जिसको हम PET कहते हैं, या यूपी ट्रिपल एस सी में कोई भी एग्ज़ाम हो, उन एग्ज़ाम्स में ये सारी किताबें जो अलग-अलग महत्वपूर्ण राइटर्स ने लिखी हुई हैं history में, इतिहास में, वो सारी आती ही हैं। तो आज के वीडियो में पार्ट वन में हम डिस्कस करेंगे कुछ किताबों के बारे में और ऐसे करते करते हम कई पार्ट्स अपलोड करेंगे जिसमें हम सभी important books की चर्चा कर लेंगे। आप लोग वीडियोस को ज़रूर पूरा देखेंगे और कमेंट सेक्शन में अगर कोई डाउट है तो अवश्य लिखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारे जो आज के राइटर हैं वो है कालिदास। अगर हम बात करें कालिदास जी के बारे में तो कालिदास जी गुप्ता डायनेस्टी से संबंधित हैं, यानी गुप्ता वंश से संबंधित हैं। अगर हम बात करें गुप्ता डायनेस्टी में जो चंद्रगुप्त सेकेंड हुए हैं, यानी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य हुए हैं, उन्हीं के दरबार में ये सुशोभित थे, विराजमान थे। तो कालिदास जी के बारे में हम स्पेशली क्लास में चर्चा करेंगे जब मैं आपको पढ़ाऊंगा टॉपिक गुप्ता डायनेस्टी, वहाँ पे मैं बात करूंगा विस्तार से कि इन्होंने किस तरीके से ज्ञान अर्जित किया और पहले ये किस अवस्था से गुजरे। तो पूरी एक कहानी है, मैं आपको सुनाऊंगा। फिलहाल यहाँ पे हम बात करते हैं बुक्स के बारे में। तो इनकी जो सबसे पहली किताब है उसका नाम है मालविकाग्निमित्रम। तो मालविकाग्निमित्र लिखा हुआ है। अगर हम बात करें संस्कृत में तो मालविकाग्निमित्रम, क्योंकि सभी किताबें जो हैं वो संस्कृत में लिखी गई हैं। तो सबसे पहली किताब का नाम है मालविकाग्निमित्रम। इसमें मालविका और अग्निमित्र दोनों की कहानी है। यहाँ पे मैंने उसको लिखा भी हुआ है, the love story of Malvika and Agnimitra. Malvika और अग्निमित्र की प्रेम कहानी के बारे में इसमें दर्शाया गया है, बताया गया है। अगर हम बात करें सेकंड किताब का नाम क्या है तो विक्रमोर्वश्यम। इसमें भी लव स्टोरी है, किसकी? विक्रम और उर्वशी की लव स्टोरी है। अगर मैं थोड़ा संक्षेप में आप बताना चाहूँ तो उर्वशी जो थी वो एक अप्सरा थी और उर्वशी और उनकी जो सहेलियाँ थीं वो कहीं पे भ्रमण कर रही थीं और वहाँ से निकलने वाला एक दैत्य, उसने उर्वशी को पकड़ लिया और उसके बाद में फिर एक राजा ने उर्वशी की जान बचाई। तो यही पूरी स्टोरी कहानी है जो इसमें विक्रमोर्वश्यम में लिखा गया है। अगर हम बात करें अभिज्ञान शाकुंतलम, तो कालिदास जी का जो सबसे इम्पोर्टेंट जो, अ, बुक है वो है अभिज्ञान शाकुंतलम। इसमें अगर हम बात करें तो अभिज्ञान शाकुंतलम में इसमें शकुंतला की पूरी कहानी है, यानी रिकॉग्निशन ऑफ शकुंतला, शकुंतला की पहचान हुई कैसे। अगर मैं थोड़ा संक्षेप में आपको बताना चाहूँ इस स्टोरी के बारे में, फ़िलहाल तो स्टोरी बहुत बड़ी है और बहुत सारी भाषाओं में पूरे विश्व में इसको, अ, ट्रांसलेट किया गया है। तो थोड़ी सी मैं आपको इसमें से चर्चा करके बताता हूँ स्टोरी का क्या इसमें जूस है एक तरीके से अगर हम देखें तो। इसमें क्या है, अभिज्ञान शाकुंतलम में शकुंतला नाम की एक कन्या होती है।
अगर थोड़ा और हम जाएं पीछे तो मेनका नाम की एक अप्सरा होती है। मेनका वो शकुंतला नाम की कन्या को जन्म देती है और उसको वनों में, जंगलों में छोड़ के चली जाती है। कुछ समय के बाद आसपास जंगली जो पशु होते हैं, जंगली जानवर जो होते हैं, उनसे बचाने के लिए कई पक्षी आसपास आ जाते हैं, जो पक्षी उस कन्या को बचाते हैं। उन पक्षियों का नाम शकुंतला होता है। और वहीं से एक ऋषि गुजर रहे होते हैं जिनका नाम होता है कण्व। तो वो ऋषि जब देखते हैं कि ये जो बच्चा पड़ा हुआ है जिसके आसपास पक्षी चहचहा रहे हैं, तो उसको वो उठा करके अपनी कुटिया में ले जाते हैं और वहाँ पे फिर उसको पालते हैं, पोसते हैं एज ए कन्या के रूप में, अपनी बच्ची के रूप में। और धीरे धीरे वो शकुंतला बड़ी हो जाती है। तो शकुंतला जब बड़ी हो जाती है तो वहीं वन में वहाँ के जो राजा थे उस समय दुष्यंत थे, वो दुष्यंत राजा कुछ शिकार करने के लिए, भ्रमण के लिए वन में आते हैं और कुटिया के पास जाते हैं। वहाँ पे उनकी मुलाकात होती है शकुंतला से और शकुंतला और उनके बीच में प्रेम हो जाता है और गंधर्व विवाह हो जाता है। अगर हम गंधर्व विवाह की बात करें तो गंधर्व विवाह वो विवाह होता है जिसमें पेरेंट्स की अनुमति के बिना दोनों व्यक्ति अगर राजी हैं तो वो विवाह कर सकते हैं। तो इस प्रकार के विवाह को गंधर्व विवाह कहा जाता है। तो अगर आज हम देखें तो आज मॉडर्न टाइम में यही विवाह हो रहा है, ठीक है। तो अगर मैं आपको और बताऊं इसके बारे में तो विवाह तो हो जाता है, लेकिन उसके बाद राजा वहाँ से निकल जाते हैं और वचन देते हैं कि मैं आपको लेने अवश्य आऊँगा। लेकिन उस बीच में जब राजा वहाँ से निकल जाते हैं, काफ़ी समय बीत जाता है, तो दुर्वासा ऋषि वहाँ पे आते हैं। दुर्वासा ऋषि शकुंतला को श्राप दे देते हैं कि जिस राजा ने आपसे विवाह किया है वो आपको भूल जाएगा। और उसके बाद में फिर काफ़ी लंबे समय के बाद जब राजा शकुंतला को लेने नहीं आते हैं तो शकुंतला अपने बच्चे के साथ, जिसका नाम भरत है, यानी दुष्यंत और शकुंतला का जो बच्चा है वो भरत है, उसके साथ शकुंतला दुष्यंत के महल में जाती हैं और वहाँ पे दुष्यंत शकुंतला को देखते हैं और पहचानने से इनकार कर देते हैं। और उसके बाद में फिर आकाशवाणी होती है, तो जब उनको याद आता है कि मेरी पत्नी है शकुंतला और ये भरत मेरा बच्चा है, तो फिर उनको अपना लेते हैं और अपनी रानी बनाते हैं। यही पूरा स्टोरी बहुत बहुत ज़्यादा डिटेल में है, मैंने आपको संक्षेप में यहाँ पे थोड़ा सा सुना दिया है ताकि आपके दिमाग में एक आइडिया मिल जाए कि इसमें क्या बातें करी गई हैं। और उसके बाद तो आपको पता ही है कि हमारे जो भारत देश है इसका नाम भारत कैसे पड़ा, भरत के नाम पर रखा गया है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब उसके बाद जो हमारी तीस फोर्थ जो बुक है वो है कुमार संभवम। अगर हम कुमार संभवम की बात करें तो इसमें कुमार के जन्म के बारे में बताया गया है। पांचवी जो किताब है वो है मेघदूतम। मेघदूतम का मतलब होता है मेघ मतलब होता है बादल, क्लाउड, और दूत का मतलब होता है मैसेंजर। इसका मतलब यहाँ पे जो बादल हैं, जो क्लाउड हैं, वो काम करते हैं दूत के रूप में, इसलिए मेघदूतम है। बड़ा अच्छी स्टोरी इसके अंदर भी है। अब क्योंकि अगर मैं एक एक करके सारी स्टोरी सुनाऊंगा तो फिर बहुत ज़्यादा समय निकल जाएगा। तो फिलहाल जब मैं आपको ऑफलाइन क्लास में पढ़ाऊंगा तो मैं आपको पूरा संक्षेप में सभी के बारे में कुछ ना कुछ स्टोरी सुना दूंगा। तो अगर मैं बात, बात करूँ सिक्स के बारे में, तो यहाँ पे जो सिक्स है वो है रघुवंशम। रघुवंशम की अगर बात करें तो इसमें डायनेस्टी ऑफ रघु, जो रघु डायनेस्टी थी, वंश था, उसके बारे में चर्चा करी गई है। बहुत अच्छी स्टोरी इसके अंदर है। और अगर सात की बात करें तो इसमें सेवन नंबर पर जो किताब उसका नाम है ऋतु संभ्रम। इसका मतलब इसमें जो मेलोडी ऑफ सीजन्स यानी ऋतुओं के बारे में इसमें डिस्क्राइब किया गया है, बताया गया है। तो इन सातों किताबों को लिखा हुआ है कालिदास जी ने। एक बार फिर से इनके नाम आप समझ लीजिए। मालविकाग्निमित्रम, विक्रमोर्वश्यम, अभिज्ञान शकुंतलम, कुमार संभवम, मेघदूतम, रघुवंशम और ऋतु संभ्रम। ये सभी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, आप लोग नाम जरूर ध्यान रखना इनके। इसके बाद अब हम आते हैं हमारे दूसरे ऑथर के ऊपर। जो दूसरे हमारे राइटर ऑथर हैं वो हैं जयदेव। जयदेव ने किताब लिखी, उसका नाम है गीता गोविंद। तो गीत गोविंद को हम कहते हैं। गीत गोविंद किसने लिखी है? जयदेव ने। इसमें कहानी क्या है? इसमें life and escapades of Lord Krishna, इसमें लॉर्ड कृष्णा के जीवन के बारे में कुछ वृत्तांत है, कुछ कहानी दी गई है। अगर हम बात करें हमारे तीसरे ऑथर के बारे में जो शूद्रक हैं, जो किताब लिखते हैं मृच्छकटिकम। मृच्छकटिकम की अगर हम बात करें, इसमें इसका अर्थ होता है द क्ले आर्ट, यानी मिट्टी का बना हुआ एक कलाकृति। तो ये क्ले आर्ट है। और अगर हम इसमें देखें कि इसमें क्या बात करी गई है, तो इसमें love affairs of young Brahmin Charudatta, यानी एक जवान युवा चारुदत्त और एक कॉर्टिशन यानी गणिका, अगर मैं शुद्ध हिंदी में बोलूँ तो वेश्या के साथ में प्रेम प्रसंग की बात करी गई स्टोरी है, जिसमें लव अफेयर्स होता है एक यंग ब्राह्मण चारुदत्त का किससे, एक वेश्या से यानी गणिका से, कॉर्टिशन से। तो पूरी स्टोरी है। तो क्लास में इसको डिस्कस करेंगे हम जब मैं आपको पढ़ाऊंगा ये टॉपिक। इसके बाद बात करते हैं विशाखा दत्त द्वारा। तो विशाखा दत्त द्वारा एक किताब लिखी गई, इसका नाम है मुद्र राक्षस। मुद्र राक्षस में अगर हम देखें तो इसमें चंद्रगुप्त मौर्य राजा के रूप में किस तरीके से विस्तार किया भारत का और किस तरीके से उनका योगदान रहा है भारत के इतिहास में, और किस तरीके से चाणक्य द्वारा जो सफल नीतियां हैं उनका वर्णन किया गया है, उनका विस्तार, उनका विस्तृत रूप से डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन किया गया है, वर्णन किया गया है किसमें, मुद्र राक्षस किताब में, जिसको लिखा है विशाखा दत्त ने। अगर हम बात करें मघ के बारे में तो मघ जी ने क्या किया है, शिशुपाल वध यानी द किलिंग ऑफ शिशुपाल, शिशुपाल की हत्या कैसे हुई, इसके बारे में डिटेल अकाउंट लिखा हुआ है। अगर हम बात करें सिक्स नंबर पे तो इसमें कल्हण है। सभी को पता है कि कल्हण जी ने कौन सी किताब लिखी है, राजतरंगिणी। काफ़ी महत्वपूर्ण किताब है, कई बार पूछा भी गया है पेपर के अंदर कि राजतरंगिणी किसने लिखी है, किसके द्वारा लिखी गई है, तो इसको लिखा है कल्हण जी ने। इसमें क्या बात करी गई है, इसमें कश्मीर में जो राजा थे, कश्मीर के राजाओं के बारे में डिटेल्ड जानकारी दी गई है। किसमें, राजतरंगिणी में। इसके बाद अगर बात करें तो सेवन नंबर पे किताब लिखी गई है बुद्ध चरित, और इसको लिखा है अश्वघोष जी ने। अश्वघोष ने बुद्ध चरित किताब लिखी है और इसके बारे में अगर हम बात करें तो बुद्ध चरित का मतलब क्या है? बुद्धा के बारे में स्टोरी, यानी बुद्धा की जो लाइफ स्टोरी है, बुद्धा के जीवन के बारे में जो कथाएं हैं वो इसके अंदर अश्वघोष द्वारा लिखी गई हैं। अश्वघोष जी ने और भी कई पुस्तकें लिखी हैं, तो आने वाले वीडियोस में हम और चर्चा करेंगे इनके बारे में कि और कौन-कौन सी महत्वपूर्ण किताबें लिखी गई इनके द्वारा। उसके बाद अगर हम बात करें भास्कराचार्य के बारे में तो भास्कराचार्य जी ने किताब लिखी, इसका नाम है सिद्धांत शिरोमणि। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, सिद्धांत शिरोमणि किताब किसने लिखी है? भास्कराचार्य जी ने लिखी है। और इस किताब को चार भागों में विभाजित किया गया है, यानी इस बुक को चार पार्ट्स में विभाजित किया गया है। पहला इसका पार्ट है लीलावती, जो डील करता है, जो किससे संबंधित है, जो संबंधित है अर्थमेटिक से, जो अर्थमेटिक से संबंधित है। उसके बाद में दूसरा बीज गणित जो किताब लिखी गई है, जो बीज गणित इसका जो पार्ट है वो अलजेब्रा से संबंधित है, ठीक है। और जो तीसरा है वो है गोलाध्याय, जो गोलाध्याय इसका जो पार्ट है, भाग है, वो स्फेयर से यानी गोला से संबंधित है। इसमें स्फेयर के बारे में बात की गई है, गोला और उसकी प्रॉपर्टीज़ कौन-कौन सी होती हैं, गोले की प्रॉपर्टीज़। और उसके बाद में जो फोर्थ इसका जो पार्ट है वो है ग्रह गणित, इसमें मैथमेटिक्स ऑफ प्लैनेट्स, इसमें ग्रहों के जो गणित है उसके बारे में चर्चा करी गई है। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने आठ महत्वपूर्ण ऑथर्स के बारे में चर्चा करी है और आने वाले वीडियोस में हम बात करेंगे और महत्वपूर्ण ऑथर्स के बारे में। और मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको इसमें कई पार्ट्स दूं जिसमें हम मैक्सिमम एंशिएंट से लेकर के मॉडर्न तक के जितने भी महत्वपूर्ण राइटर्स ऑथर्स हुए हैं उन सबकी महत्वपूर्ण किताबों के बारे में मैं आपको दूं वीडियो बना करके, ताकि आप के ये सारे क्वेश्चंस जो बुक से संबंधित आते हैं आप उनको कर पाएँ। तो आपका काम है कि आपको वीडियोस को ज़रूर शेयर करें दोस्तों में, ताकि अधिकतम से अधिकतम लोग जुड़ सके चैनल से और उनको लाभ मिल सके। तो मिलेंगे अगले वीडियो में किसी और ऑथर के साथ में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।